पेट की बीमारी, गैस और दिमाग में depression, ऐसी समस्याओं को आयुर्वेद के पंचकर्म से कैसे ठीक किया जा सकता है, उसका एक्सपीरियंस आज हमारे साथ शेयर करेंगे संजय जी। तो चलिए मिलते हैं संजय जी से। क्या नाम है आपका?
जी मेरा नाम संजय कुमार हुआ झारखंड झारखंड के लातेहार ज़िला से आया हूँ यहाँ पर।
हाँ, कहाँ से हैं आप संजय जी? झारखंड से आप आए हैं, ठीक। तो आपने फर्स्ट टाइम कंसल्ट किया था 2 नवंबर 2022 को, है ना?
जी।
उस टाइम पे आपने जो जो तकलीफ़ थी वो मैं पूछते जाता हूँ।
जी।
और अभी हमने आपका उनतीस जनवरी को वमन किया था।
जी।
तो जैसे कि आप वीडियो में देख पा रहे होंगे कि उन्होंने लगभग एक बाल्टी भर के आपने वमन किया था।
जी एक बाल्टी पूरा भर के वमन किया था।
हाँ, और लगभग दो फरवरी से आपकी बस्ती और शिरोधारा हमने शुरू की थी।
जी।
तो कुछ दिन शिरोधारा की और आठ दिन की बस्ती नाम का ट्रीटमेंट किया।
जी।
तो चलिए अभी कैसा है वो बताइए। सबसे पहले आपने प्रॉब्लम बोली थी आपको गैस बहुत होता था।
गैस बहुत ज़्यादा होता है उससे और मेरे खुल के भूख भी नहीं लगता था।
हम्म।
और इसी की वजह से मेरा गैस की वजह से depression भी हो जाता था।
क्या होता था depression में?
depression में चिड़चिड़ापन हो जाता था, किसी को बात हमको बर्दाश्त नहीं होता था। और मतलब कोई हमको मतलब अच्छा बात मेरा नहीं बोलने से उसे भी मेरा थोड़ा सा गर्म दिमाग हो जाता, जो मेरा क्या थी बोलते झगड़ा थोड़ा गुस्सा बहुत ज़्यादा हो जाता।
झगड़ा करना या गुस्सा आप हो जाते थे कि अगर कोई कोई बात बोल दिया तो बर्दाश्त नहीं होता था वो।
नहीं होता था। गुस्सा ज़्यादा होता था और खा खुल कर भूख नहीं लगता था।
और वो गैस कहाँ कहाँ होती थी आपको?
गैस तो मैक्सिमम ये सी, सीने साइड में इधर लीवर साइड में ऊपर की ओर हमेशा मतलब मैक्सिमम टाइम इधर रहता था। और इसी वजह से गर्दन में भी दर्द रहता था, कमर में भी मैक्सिमम टाइम दर्द रहता था।
हम्म हम्म। कई लोग बोलते कि गैस नीचे से शुरू होके ऊपर की तरफ आती है, कई लोग बोलते कि गैस घूमती रहती है, और कुछ बोलते गैस निकलती ही रहती है।
जी। जी।
आपको क्या होता था?
हमको गैस निकलते ही नहीं थे, तो बस गैस यहाँ पर लीवर साइड मैक्सिमम टाइम घूमते ही रहता था। बाकी वो कुछ इधर भी मतलब गर्दन की तरफ भी गैस का अनुमान होता रहता था।
गर्दन के पीछे। हम्म। तो अभी जब आपने वमन किया और बस्ती किया तो अभी आपको गैस की समस्या कैसी है आपकी?
जी। जी। वमन करने के बाद थोड़ा सा हल्का लग रहा है और इस जो सीने के साइड के जो एरिया है उधर थोड़ा सा हल्कापन महसूस हो रहा है।
हम्म।
भूख भी थोड़ा सा खुलने लगी है।
हम्म। तो सौ में से कितना परसेंट आराम बोल सकते हैं जो आपको भूख लगती ही नहीं थी, सबसे बड़ी प्रॉब्लम थी आप?
भूख भूख के प्रॉब्लम में साठ परसेंट बोल सकते हैं कि भूख खुल कर लग रही है वमन करने के बाद।
जैसे ही वमन किया आपने साठ परसेंट आराम हो गया।
जी।
और बस्ती करने के बाद से
बस्ती करने के बाद से थोड़ा सा और भूख खुल कर लग रही है। नीचे से गैस भी जो गैस का अटकी रहती थी वो निकल निकल निकलना शुरू हो गई।
अटकी रहती थी, निकलना शुरू हो गया। फिर दूसरा आपने बोला था आपको ढकार बहुत ज़्यादा आता था, मतलब बार बार आप ढकार से परेशान थे, वो ढकार कैसा है?
ढकार में बहुत कमी आया है।
हम्म।
ऊपर के जो ऊपर के ढकार में बहुत कम आया है। जो ऊपर से गैस जो निकलता था अब नीचे की ओर से निकल रही है गैस।
तो अभी सौ में से मतलब पूरे दिन भर में कितनी बार आपको ढकार आती होगी?
ढकार अभी टाइम में लगभग वही तीन से चार बार।
तीन से चार बार। और पहले कितनी बार आती थी?
पहले मैक्सिमम तो पंद्रह बीस बार भी दिन भर में आ जाता था।
ढकार आती रहती थी। कुछ तकलीफ होती थी वो ढकार आने से?
नहीं, ढकार आने से तकलीफ नहीं होती थी, बस मैक्सिमम थोड़ा आते रहता था।
बस वो आते रहता था। फिर आपने बोला था आपको ठंड बहुत ज़्यादा लगती थी, वो कैसा है?
ठंड में थोड़ा सा कमी हुआ है, जैसे ठंड पानी से नहाने से थोड़ा सा यहाँ पर और जकड़न बढ़ जाती थी, तो बस्ती और वमन कराने के बाद थोड़ा सा इसमें ठंडा पानी से नहाने में ज़्यादा दिक्कत नहीं हो रहा
हम्म हम्म। नहीं हो रही। फिर आपने बोला था weight loss आपका कंटिन्यू होते चला जा रहा था, वो कैसा है?
जी। वेट में तो वमन के बाद तो डेढ़ के जी वेट बढ़ा हूँ।
डेढ़ के जी वमन के बाद आपका वेट बढ़ा है।
जी। जी।
फिर आपने बोला था याददाश्त आपको तक तकलीफ़ होती थी, याद नहीं रहता था, वो कैसा है?
याददाश्त में थोड़ा सा या, याद रहता था और थोड़ा बहुत ज़्यादा भूल जाता था, लेकिन अभी दवा इस वमन और बस्ती करने के बाद याददाश्त में वाप, वापस आ गया, आराम है।
थोड़ा आपको पहले से अच्छा लगता है। फिर बॉडी में आपने बोला था फोड़ी फुंसी निकलती थी और खुजली होता था आपको, वो कैसा है?
जी। खुजली तो ख़त्म हो गया, थोड़ा कहीं कहीं फुंसी एक जगह कहीं है, वो मतलब खुजलाता नहीं है, खुजली ख़त्म।
पूरा निकल गया। उसमें सौ में से कितना परसेंट आराम है?
खुजली में सौ में एटी परसेंट आराम है।
सौ में से एटी परसेंट आराम है। फिर दांत और आँख में भी आपको तकलीफ़ होती थी ना?
जी। आँख से पानी गिरता था, बाइक चलाते समय भी आँख से पानी गिरता था और एक एक नज़र देखते मतलब एक टक्कर देखते थे, देखने पर भी आँख में आंसू आ जाता था, दर्द में भी उसमें भी कमी आया।
हाँ। हम्म कम आ गया। फिर आपने बोला था constipation आपको पूरे दिन ऐसे लगता था कि पेट में पेट साफ नहीं हुआ है और गैस एकदम सी फंसी हुई लगती थी, ये एक और प्रॉब्लम बोली थी आपने, वो कैसा है?
जी। गैस में तभी सुधार हो गया है और constipation में भी कमी आया है।
हम्म। कम हो गया है। फिर आपने बोला था गहरा सांस आप नहीं ले पाते थे, कई लोग तकलीफ बोलते हैं कि वो जो ऐसे खींच के लंबा सांस लेना है गहरा, वो नहीं ले पाते थे, वो अभी?
वो वमन के बाद गहरा सांस भी लेने में बहुत आराम लग रहा है। पहले इस टाइम में फील होता था कि हम सांस ही नहीं ले पा रहे हैं, लेकिन जब से वमन किया है उसके बाद गहरा सांस मतलब पता चल जा रहा है कि अब सांस मतलब आराम से जा रहा है, कोई दिक्कत अब सांस में नहीं है।
हम्म हम्म। और गर्दन में जकड़न, कमर में हमेशा दर्द बने रहना, वो कैसा है?
दर्द में कमी आया है दोनों में, गर्दन और दर्द कमर में दोनों में दर्द में कमी आया है।
दर्द कम हुआ, दोनों कम हुआ। सौ में से कितना परसेंट आराम लगता है?
सौ में इसमें सिक्सटी परसेंट अभी आराम आया है।
सिक्सटी परसेंट आराम लगता है। फिर आपने होता ठंडी, अगर आप कोई ठंडी जगह पे बैठो तो पूरे शरीर में सूनापन आ जाता था, सुन्न जिसको बोलते हैं, एकदम वैसा शरीर हो जाता था आपका, वो कैसा है?
जी। उसमें भी सुधार आया है।
अभी एसी पंखा की हवा
एसी पंखा में बैठ जाने से भी दिक्कत नहीं होता। पहले अगर पहले अगर एसी रूम में चल जाते तो सांस में थोड़ा सा सर्दी टाइप में आ जाता था और सांस लेने में भी थोड़ा सा दिक्कत होता, लेकिन अब वो सब दिक्कत नहीं रह गया।
अब नहीं होता है ना? हम्म। ठीक है। तो आपको भी लग रहा होगा बाप रे इतनी सारी तकलीफ़, तो इतनी सारी तकलीफ़ अब हुई क्या, हुई क्यों थी वो देखते हैं। संजय जी आपका दिनचर्या बोलिए, उस टाइम पे आप क्या दिनचर्या लेते थे?
दिन में मैं सुबह
जैसे कि आप साढ़े पाँच के आसपास उठते थे, है ना, फिर क्या करते थे?
जी। उस समय कभी कभी पानी पीता था, गर्म पानी,
हम्म, प्यास रहती थी?
प्यास मैक्सिमम टाइम नहीं रहती थी, फिर फिर भी पानी पी जाता था।
फिर भी बिना प्यास पानी पीते थे? किसी ने बोला था?
बोला था और खुद घर मतलब जो बड़े गार्जियन थे उस उन लोग बोले थे कि सुबह जी पानी पीना चाहिए, तो उस मैं पीना शुरू किया था, लेकिन उसमें रिजल्ट कोई बढ़िया अच्छा नहीं आया।
घर के बड़े लोगों ने कि सुबह उठ के पानी पीना चाहिए। हाँ, फिर आप पानी पीते थे और घी आप लेते थे ना सुबह?
जी, हाल फ़िलहाल से मतलब दो तीन मंथ घी शुरू सुबह सुबह।
उस टाइम पे आप लेते थे।
जी।
फिर नौ दस बजे चावल दाल और सब्जी खाते थे सुबह।
सुबह में सुबह में चा, चावल दाल भी और कभी कभी रोटी भी खा जाता था।
हाँ। हम्म, और उसके साथ कुछ दूध दही छाछ जूस चाय कॉफ़ी
नहीं नहीं, दूध दही सुबह में नहीं खाता था।
अचार पापड़ चटनी कुछ?
नहीं, उसमें फिर ये खाता था, सुबह का बाहर का नाश्ता कभी कभी हो जाता था।
क्या होता था बाहर के नाश्ते में?
बाहर का नाश्ता में कभी कचौड़ी हो गया, मतलब मैदा का जो बना हुआ वो आइटम हो गया, और कचरी चना दाल का जो बना हो वो हो, हो जाता है।
हम्म। हम्म हम्म हम्म, वो आप खाते थे।
जी।
फिर नौ बजे के बाद दोबारा कब खाते थे आप?
दोबारा तीन बजे चावल दाल और सब्जी और कभी कभी दही इसमें।
हम्म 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 हफ्ते में कितनी बार दही होता था?
इसमें हफ्ता में एक या दो दिन मतलब मैक्सिमम खा जाता था दही।
हम्म फिर शाम को छः बजे भी आप खा, और दिन में सोते थे क्या?
नहीं, दिन में कभी नहीं सोता था।
हाँ, और शाम को छः बजे भी आप फिर खाते थे, क्या खाते थे?
शाम में छः बजे भूंजा हुआ चना खाते थे और बादाम खाते थे, जो सूखा हुआ चना है और बादाम वो दोनों खाता था।
हम्म। और चाउमीन उड़द वड़ा?
नहीं, उड़ चौमिन खाया था, चौमिन चौमिन खाता हूँ शाम के, उड़ा उड़द वाला कभी कभी खाता हूँ।
हाँ। हफ्ते में कितनी बार ये चाउमीन और उड़द वड़ा होता था?
चौमिन तो दो तीन दिन और उड़द वाला एक दो दिन हो ही जाता है।
हफ्ते में मतलब दोनों मिला के पाँच दिन के आसपास होता था।
जी।
और फिर नौ दस बजे के आसपास रात को आप खाना खाते थे और हफ्ते में दो बार दूध लेते थे।
जी।
कौन सा दूध लेते थे?
जी हाँ। दूध गाय का दूध लेते थे।
पैकेट वाला जो मिलता है आपके यहाँ पे गाय।
नहीं। जी।
ठीक। तो इस तरह की उनकी दिनचर्या थी और ये दिनचर्या के कारण लगभग उनका सुबह पहले कुछ वो घी ले रहे थे, फिर नौ दस बजे खाना था, दो बजे, छः बजे, फिर नौ बजे खाना और फिर दूध। ऐसे पाँच से छः बार खाने के कारण उनके शरीर में कफ बढ़ गया था। कफ मतलब केवल सर्दी खांसी वाला कफ नहीं, कफ मतलब पानी और मिट्टी, ये दो चीज़ के कॉम्बिनेशन को हम कफ बोलते हैं। उसके कारण आपका अग्नि मंद्य हुआ था।
जी।
तो हमने उनको इसके लिए कफ और वात के लिए पहले कफ को ठीक किया वमन करके, और बस्ती दे के बाद में वात को ठीक किया। औषधियों में उनको जो भी हरितकी जैसी औषधियाँ थी, पिपली था, अश्वगंधा था, योगराज, गंधक, षटधरण, गंध तेल, गंधक रसायन, आम पाचक, इस टाइप के जो जो कॉम्बिनेशंस थे वैसी हमने उनको दवाइयाँ खाने के लिए यूज़ की थी। कई बार उन्होंने दवा बाहर से भी ली थी, है ना?
जी जी।
ठीक है। तो अभी आपका कैसा एक्सपीरियंस है जब आपने लगभग उनतीस को वमन किया?
उनतीस को ओवन कराया। जी।
वमन के पहले आपने घी पिया था, कितने दिन घी पिया था?
जी। ओवन के पहले छः दिन घी पिया।
तो वो घी पीने से कैसा था, क्या क्या हुआ था?
घी पीने से हमको थोड़ा सा ढकार आ रहा था, दिन भर ढकार आ रहा था।
हम्म हम्म।
अब भूख थोड़ा सा घी पीने के बाद जो भूख है, भूख में कमी आ गया जी, लेकिन वो
भूख कम हो गई थी। फिर वह हाँ, छः दिन घी पीने के बाद फिर आपने क्या किया था?
छः दिन घी पीने के बाद सातवां दिन यहाँ पर अभ्यंग हुआ, जो तेल मालिश का काम होता है।
हाँ। हम्म हम्म।
उसके बाद सातवां आठवां दिन वमन हुआ उनतीस तारीख को।
नहीं, वह घी पीने के बाद फिर आपने दही और उड़द वड़ा ये सब खाया था ना?
जी। जी, उड़द वड़ा दही भी रात में दही तो तीन तीन डब्बा जो यहाँ पर दादर में लिया था तीन तीन डब्बा दही खा गया था और उड़द वड़ा भी दो तीन पीस खाया था।
तीन तीन डिब्बा दही खाए थे। हाँ, और उसके बाद? हाँ, और उसके बाद फिर हमने इनको वमन कराया था, जैसे कि आप वीडियो के क्लिप में देख पा रहे होंगे कि हमने इनको कंटिन्यू काढ़ा पिलाकर, और काढ़े में बहुत सारी चीज़ें थी, जैसे कि यष्टि मधु फांट हो जाता है, यष्टि मधु का काढ़ा हो जाता है, मदन फल, पिपली, कई बार गन्ने का रस, शहद का पानी, सेंधा नमक। उल्टी होने के बाद फिर आपको सेंधा नमक का पानी पिलाकर भी हमने वमन किया था, है ना?
जी, लास्ट में सेंधा नमक पिलाकर वमन कराया था।
हाँ, और उसके बाद धूमपान किया था कि हाँ, जो बचा खुचा वो धूमपान औषधि वाली स्टिक होती है, वो औषधियाँ डाल के बनी होती है, उसमें कोई तंबाकू ये सब नहीं होता।
जी जी, धूमपान तो किया था।
बहुत सारे एक कमेंट आया था वो आलेख जी का जो हमने डाला था, तो एक ने कमेंट किया था आप अपने patient को सिगरेट पिलाते हो, उनको कैंसर होके आप उनको मारना चाहते हो, कैंसर करा के उनको मारना चाहते हो।
जी। नहीं, ये तो औषधि वाला औषधि वाला जो सिगरेट धूम्रपान था।
हाँ, तो वो जो बचा खुचा कफ गले में होता है वो निकल जाए इसलिए किया था। और उसके बाद फिर हमने इनको बस्ती की थी। बस्ती करने के लिए जो भी गर्म नेचर के तेल होते हैं, जैसे कि पिपली है, अश्वगंधा है, इस तरह के जो गर्म नेचर वाले तेल थे उस तरह के कॉम्बिनेशंस हमने यूज़ किए थे। तो वमन करने के बाद पाँच दिन आपने रेस्ट लिया था, मूंग चावल का पानी पिया था और फिर बस्ती की थी।
जी। जी।
तो बस्ती करके कैसा रहा एक्सपीरियंस?
बस्ती करने के बाद थोड़ा सा हल्का मन लग रहा है और जो गैस का जो बहुत ज़्यादा तकलीफें होती थी वो बहुत कम हो गई है।
वो बहुत कम हो गई है।
जी।
ठीक है, तो आप ये झारखंड से आए हैं और इन्होंने बस लगभग आप कितनी तारीख को आए थे? सत्ताईस तारीख को आप आए थे ना?
सर जी, यहाँ सत्ताईस तारीख।
हाँ, सो बाईस तारीख से अगर हम इनका कर्म का डेट चालू करें तो बाईस से लेके आठ तारीख तक के आसपास, आज नौ तारीख है, लगभग सत्रह अठारह दिन के टाइम में हमने उनका वमन और बस्ती किया। तो पूरे सारे सिम्टम्स में हम बोलेंगे कितना परसेंट अच्छा लगता है?
पूरे सिस्टम में देखें तो ओवरऑल लगभग वही साठ साठ पैंसठ परसेंट मतलब रिलीफ आ गया है सभी मिलाकर।
बीस बीस दिन में उनको शोधन करने से साठ परसेंट आराम हो गया।
जी।
और कितने समय से आप इस तकलीफ से परेशान थे, इन चीज़ों से?
इन तकलीफों तो बहुत ज़्यादा था, मतलब सात आठ साल से बहुत पुराना।
सात आठ साल से आप परेशान थे। कैसे शुरू हुआ था ये?
शुरू वही खान पान थोड़ा सा हम लोग का बाहर का खान पान थोड़ा सा ज़्यादा रहता था और टाइम से खाना नहीं खाता था।
हम्म हम्म। क्या खाते थे बाहर में आप?
बाहर में वही तो चना दाल का जो कचरी होता है वो और जो चावल का जो बनता है क्या चाहिए ये धुसका, इसी उस, हम लोग झारखंडी भाषा में उसको धुसका बोलते हैं, वही ज़्यादा ये सब चलता था।
हम्म हम्म।
और कचौड़ी और जलेबी ये अब बार बार खाना होता था इसीलिए।
और बार बार खाना होता था क्या? ठीक है, तो ये संजय कुमार जी हैं और इनसे हमने रिक्वेस्ट की थी कि आप उनका feedback दीजिए, क्योंकि बहुत सारे लोग पेट की समस्याओं से परेशान हैं। जैसे कि लास्ट वीडियो में हमने आलेख जी के बारे में बोला था कि आठ आठ नौ नौ लाख रुपए खर्च हो जाते बट पेट की बीमारी ठीक नहीं होती। आपने भी बहुत सारे पैसे खर्च किए होंगे ना?
मेरा भी लगभग पाँच से छः लाख रुपया खर्च हो गया होंगे पहले।
कहाँ पे खर्च हुआ था?
ये मैं तो वहाँ झारखंड में भी रांची में दिखाया था बहुत जगह।
हाँ हाँ, रांची में कहाँ पे दिखाया था आपने?
रांची में दिखाया तो वही ये प्राइवेट हॉस्पिटल में।
प्राइवेट हॉस्पिटल। तो उन्होंने क्या बोला था आपको?
जी। उन्होंने तो रिपोर्ट तो सारा नॉर्मल रिपोर्ट निकलता है, लेकिन कोई इलाज में कोई मेरा बदलाव नहीं आ रहा था।
हम्म। इलाज में आराम नहीं मिल रहा था।
जी।
तो ऐसे बहुत सारे लोग हैं जिनको पेट की समस्या है, भूख नहीं लगती है और गैस की समस्या है, और वो कई बार एंटा एसिड, कई बार बहुत सारे टॉनिक की दवाइयाँ खाते रहते हैं, बट आराम होता नहीं। बट केवल वमन और बस्ती 20 दिन करने से उनको इतना अच्छा खासा आराम है। तो हमने उनसे रिक्वेस्ट की थी कि आप अपना feedback शेयर कीजिए ताकि दूसरे लोगों को भी कॉन्फिडेंस थोड़ा बढ़ सके कि नहीं, उनकी जो समस्याएं हैं वो ठीक हो सकती हैं। कोई भी नज़दीक में आपके अच्छे जो आयुर्वेदिक सेंटर होगा, हॉस्पिटल होगा, वहाँ जाकर आप दिखा दीजिए। और आपको अगर भूख ना लगने की समस्या, गैसेस की समस्या है, तो आयुर्वेदिक जो पंचकर्म डॉक्टर होंगे उनके अंडर में आप इलाज करा सकते हैं। आयुर्वेद से ये चीज़ें पूरी की पूरी हंड्रेड परसेंट क्योरेबल होती हैं। ठीक, जाते जाते कुछ और बोलना चाहेंगे आयुर्वेद के एक्सपीरियंस के बारे में?
आयुर्वेदिक एक बहुत बढ़िया ट्रीटमेंट है। इसमें तो जड़ से तो उम्मीद है जड़ से मतलब आराम आ जाता है, क्योंकि हम मैं भी पाँच से सात साल अंग्रेजी दवा का सेवन किया, लेकिन कोई फ़ायदा नहीं हुआ। लेकिन यहाँ पर मैं हमको पंचकर्म करने के बाद बहुत ज़्यादा फ़ायदा हुआ।
हम्म। ठीक है, तो ये थे संजय कुमार जी। बहुत बहुत धन्यवाद संजय जी आपका feedback देने के लिए। और आपके भी अगर आपको भी इस तरह की समस्याएं हैं तो आप अपने नज़दीक के आयुर्वेदिक सेंटर में दिखा सकते हैं। अगर हमारे क्लिनिक में आपको कांटेक्ट करना है तो नीचे नंबर दिया गया है, वहाँ पे भी आप कांटेक्ट करके इन्फॉर्मेशन ले सकते हैं। तब तक के लिए स्वस्थ रहें, मस्त रहें।